दिन रात की मेहनत और हजारों लाखों रुपई की लागत से तैयार होती हैं फसले हड़ी तोड परिश्रम के बाद जाकर किसानों के खेतों में फसलों की जमक दिखाई देती है ये मेहनत सिर्फ एक दो दिनों की नहीं बलकि कई दिन निरंतर परिश्रम के बाद ये रंग लाती है अच्छे और बहतर उत्पादन के लिए किसानों को छोटी से छोटी बात का ध्यान रखना पड़ता है जिन में से एक है फसलों को जानवरों और पक्षियों से बचाना इसके लिए कई किसान खेतों में ही मचान बना कर और उन पर उपर बैठ कर अपने खेतों और फसलों की देखभाल करते थे उपर बैठे-बैठे चारों ओर होने वाली हलचल और पशू और पक्षियों पर नजर रखते थे जिससे वो पैदावार को बचा सकें लेकिन इतनी मेहनत के बाद भी फसलों को बचाना नामुम्किन हो जाता था जानवरों और पक्षियों के कारण फसल में लगभग 5 परतीशत से 15 परतीशत तक का नुकसान हो जाता है इसी नुकसान को कम करने के लिए एक यंत्र का इजात किया गया जिससे की किसान अपने खेतों में जानवरों और पक्षियों से फसलों को सुरक्षित कर सके हमारे खेतु में जैसे हम देखते हैं, कई प्रकार के पक्षी, बर्ड्स या या ये अनिमल्स हमारी क्रॉप को डामेज करते हैं इस से कम से कम पांच से ले के पंधा परसंट तक का नुकसान होता है और हमारे किसानों को एक आदमी उसके लिए लगाना पड़ता है ताकि वो बर्ड्स पक्षी का नुकसान बचा पाए इसी को देखते हुए हमने एक सोलर एनरजी बेस्ट एक यंतर बनाया जो कि राउंड दे कॉलाग 24 गंटे चलता जाएगा बिना रुके तो आपने देखा किस तरह से इस यंतर से आवाज निकलती है जिसके कारण जानवर और पक्षी खेतों से दूर रहते हैं और फसलों को हानी नहीं पहुचा पाते सौरी उर्जा से चलने वाला ये यंतर 120 सेकंड के बाद खुद ही आवाज निकालता है जिससे की जानवर और पक्षी खेतों से दूर रहें जो हर 120 सेकंड के बाद बज़ती रहेंगी और ये राउंड दे क्लॉक चलेगा, बारिश में चलेगा, हमेशा हर मुसम में चलेगा आज के समय क्रिशी में मशीन का दौर है किसानों की आय को बढ़ाने के लिए भी क्रिशी में मशीनों की भूमी का बहुत एहम मानी जाती है आगे आने वाले समय में भी खेती को बढ़ावा देने के लिए मशीनों की इस्तिमाल के बिना ये मुम्किन नहीं है और इस तरह के यंत्र किसानों के लिए मददकार साबित होते ही हैं साथ ही किसानों के उपर कोई बोज नहीं डालते जिससे किसान आसानी से इन यंत्रों का वियोग कर सकते हैं